नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं Railway Group d भर्ती 2024 को लेकर लेटेस्ट खबर है। बहुत से छात्रों का मेडिकल Unfit हो गया है। आखिर B2 मेडिकल की वजह से ये बाहर हुए हैं। आखिर B2 मेडिकल क्या है, इसके बारे में हम डिटेल से जानकारी लेंगे, तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा। सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को वीडियो में मिलने वाली है। यदि आने वाले समय में आप भी Railway Group d की तैयारी कर रहे हैं तो ये B2 मेडिकल बहुत से छात्र बाहर होते हैं, तो इसको बारीकी से समझना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे जो भी Railway की पीडीएफ आती है, नोटिफिकेशन आती है, अप्लाई लिंक आता है, वो सारा इन्फॉर्मेशन हमारे टेलीग्राम चैनल में आप लोगों को मिलता रहता है। और यहाँ पे 12,400 से अधिक कैंडिडेट इसमें ज्वाइन है और डायरेक्टली उनको लाभ मिलता रहता है। जैसे ही अपडेट आती है पीडीएफ वगैरह तुरंत मिलती है, तो आप इसे जरूर ज्वाइन करिएगा। यहाँ पे मैंने पीडीएफ जैसे ही आया था देखिए वो डाल दिया हूँ। आप लोग अगर इसको डाउनलोड करेंगे और देखेंगे, मैं यहाँ पे इसको ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसमें क्या आया था। सबसे पहले देखिए ये जो नोटिफिकेशन है central railway railway recruitment cell Mumbai की तरफ से आ रहा है, ठीक है, सेंट्रल Railway मुंबई की तरफ से आ रहा है। इसमें division on appeal against medical unfit of the candidate of C N number R R C zero one दो हज़ार उन्नीस, जो 2019 में वैकेंसी निकल कर आई थी उसी के अगेंस्ट में मेडिकल Unfit के लिए कैंडिडेट ने अपील किया हुआ था कि B2 में Unfit थे इसलिए अपील किए थे, फिर भी Railway recruitment सेल ने इनको Unfit कर दिया है। क्या है उसके बारे में जानकारी लेंगे, फिर बाद में हम जानेंगे कि B2 क्या है, आखिर आखिर इसमें इतने लड़के क्यों Unfit हो रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए, candidate who are medically fit in B2 and below during initial medical examination, यानी कि जो कैंडिडेट मेडिकली फिट थे B2 कैटेगरी में, मेडिकल फिटनेस में, इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन जो प्रारंभ में मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ था उसमें वो लोग फिट थे, फिर भी Unfit कर दिया बाद में। And could not be allotted the post category as per their merit and post preference we are given as changes for appeal through various notice. तो वो अपील किए थे और उनको अलॉट नहीं किया गया था, B2 में मेडिकली फिट थे तभी भी उनको उनके पोस्ट और कैटेगरी के हिसाब से मेरिट बनाया गया था, उनमें इनको अलॉट नहीं किया गया था किसी भी पोस्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद पूछा बोला जा रहा है publish in R R C C R website, जो कि R R C C R website है, सेंट्रल Railway की वेबसाइट है, उसमें पोस्ट किया था, किया गया था और कोई भी पोस्ट इनको अलॉट नहीं हुआ था B2 मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद भी। All the medical appeal duly complete in all respect receive from the candidate we are sent, जितने भी मेडिकल अपील थे कंप्लीट रूप से रिसीव कर लिए गए थे जो कि स्टूडेंट के द्वारा भेजा गया था to PCMD for decision, PCMD को डिसीजन लेने के लिए भेजा गया था। After going through medical certificate from government private doctor submitted by candidate, यानी कि वो जो सर्टिफिकेट है मेडिकल सर्टिफिकेट स्टूडेंट ने दिया था, वो गवर्नमेंट और प्राइवेट डॉक्टर ने इसको चेक किया था, ठीक है। Along with the appeal as well the report of initial medical examination, जो प्रारंभ में उनकी एग्जामिनेशन हुई थी मेडिकल का, उसे फिर से वो लोग चेक किए थे अपील करने के बाद भी। PCMD has not consider the request of following candidate for re medical examination. तो पीसीएमडी ने कंसाइडर नहीं किया है, विचार नहीं किया है जो भी रिक्वेस्ट लगाए थे कैंडिडेट री मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। तो यहाँ देखेंगे कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन नंबर और मेडिक यहाँ पे नेम दिया हुआ है। टोटल यहाँ पे सेंट्रल Railway की तरफ से बानवे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको रिजेक्ट कर दिया है मेडिकली फिट होने के बाद बी टू में, फिर दोबारा ये लोग लगाए थे री मेडिकल के लिए, फिर भी Unfit कर दिया गया है। Since the medical appeal of the above candidate have been regretted by the competent authority, ठीक है, जो मेडिकल अपील किए थे कैंडिडेट उपरोक्त उनके लिए रिग्रेटेड है। They are made not eligible for further process of recruitment against C E N R R C zero one slash दो हज़ार उन्नीस। वो आगे की प्रोसेस recruitment प्रोसेस के लिए एलिजिबल नहीं है। विच में प्लीज टू नोटेड, इसे आप लोग ध्यान देंगे। No further corresponding in this regard will be entertain, और इसके अकॉर्डिंग और कोई भी पत्राचार वगैरह नहीं सुना जाएगा, ये फाइनल है डिसीजन। अब बात आती है, ये देखिए सत्रह मई दो हज़ार चौबीस को रिलीज किया गया है चेयरमैन आरआरसी के द्वारा। आखिर ये B2 मेडिकल क्या है, इसको चेक कर लेते हैं। तो आप लोग भी अगर ग्रुप डी में आगे बढ़ने वाले हैं तो इसको गौर से देखेंगे। अगर आपका भी B2 है तो आप लोग पहले चेक कराएंगे। मैं आपको बता देता हूं क्या है इसमें। आ जाता हूं जब Railway Group d की वैकेंसी आई थी वो नोटिफिकेशन पे, जो कि R R C zero one slash दो हज़ार उन्नीस का नोटिफिकेशन है। इसमें हम लोग मेडिकल वाले प्रोसेस पे चलते हैं। मेडिकली जो ए वन ए टू दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए B2 वाले के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में ही मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे B2 क्या है, मेडिकल फिटनेस है। ये physically fit in all respect, आपको B2 के लिए फिजिकली फिट होना चाहिए सभी रिस्पेक्ट में। अब क्या है B2 वो देख लीजिए। यहाँ देखिए सबसे बड़ी Railway में ना बात आती है आँख की ही सबसे ज़्यादा चेकिंग होती है। तो इसमें डिस्टेंस विजन जो आपका है, यानी कि दूर दृष्टि और निकट दृष्टि, ये कितना होना चाहिए, सिक्स बाई नाइन या सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए, विथ are without glass, यानी कि आप ग्लास पहनकर भी सिक्स बाई नाइन हो रहा है या सिक्स बाई ट्वेल्व हो रहा है तो आप फिट माने जाएंगे। और ग्लास पहनकर भी, ग्लास नहीं पहनकर, मतलब इतना होना चाहिए दोनों के द्वारा। किसी अगर आपका मान लीजिए कि बिना ग्लास के यानी बिना चश्मे के आपका ज़्यादा आ रहा है तो आपको ग्लास पहनकर यानी कि चश्मा पहनकर सिक्स बाई नाइन या सिक्स बाई ट्वेल्व आना ही चाहिए।
Power of lenses not to exceed four dioptre, और जो आपका चश्मा का पावर है वो चार डायोप्टर से अधिक नहीं होनी चाहिए। और नियर विजन आपका कितना होना चाहिए, देखिए डिस्टेंस विजन में ये था यानी दूर दृष्टि में, और नियर विजन में यानी कि निकट दृष्टि जो दोष में आपका क्या होना चाहिए, S N zero six zero point six और zero point six with or without glass होना चाहिए। When reading or close work in required, यानी कि जब आपको पास से पढ़ाया जाएगा तो आपका इतना होना चाहिए, आपका ग्लास पहनकर या विदाउट ग्लास होना चाहिए। Must pass test for binocular vision E T C, और बाइनोकुलर या आपको पास करना होगा तभी आप इसमें B2 माने जाते हैं। तो ये था B2, और बहुत से कैंडिडेट इसी में फेल हुए हैं। तो आगे आने वाले समय में आपको मेडिकल के बारे में अपने लिए सतर्क रहिएगा, हरा भरा चीज़ें खाते रहिए कि आपकी आँख वगैरह सारी चीज़ें फिट रहे और Railway की अच्छे से तैयारी करते रहिए। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद।